हेलो डियर, आज हम लोग देखेंगे HTML जो web designing के लिए सेवन एस ओ पी जो था अपना सेवन नंबर का, वो आज हम लोग देखेंगे। मैंने प्रोग्राम पहले ही HTML का जो फाइल है वो क्रिएट करके रखा है, मैं उसे ओपन करके दिखाता हूँ। हमारा जो HTML का जो प्रोग्राम दिया हुआ है वो इमेज मैपिंग है। तो इमेज मैपिंग में यहाँ पे इस रेक्टेंगल के अंदर जब जाता हूँ तो हैंड दिखाई दे रहा है, थोड़ा सा बाहर निकलता हूँ तो हैंड निकल जाता है, मतलब इसे मैप किया हुआ है, मतलब नेविगेशन किया हुआ है। जैसे मैं सर्कल के अंदर जाता हूँ तो सर्कल के अंदर भी हैंड दिखाई दे रहा है, सर्कल के बाहर आता हूँ तो ये मैपिंग नहीं है। रेक्टेंगल के लिए मैंने अभी तक नहीं बनाया, इसे पॉलीगॉन भी बोलता हूँ, जिसके ज़्यादा कॉर्नर होते हैं उसे पॉलीगॉन कहा जाता है। मैंने क्रिएट नहीं किया। जब मैं रेक्टेंगल के अंदर क्लिक करता हूँ, यहाँ पे वैसे ही क्या आ रहा है, वेबसाइट गूगल ओपन हो रहा है। अगर मैं सर्कल के अंदर क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे यूट्यूब ओपन हो रहा है। अभी हम लोग प्रोग्राम को अच्छी तरह से समझ के लेते हैं, वीडियो लेंथी नहीं करना है मुझे। मैंने इसके ऊपर राइट क्लिक किया और यहाँ पे ओपन विथ नोटपैड किया। मैंने ये प्रोग्राम बनाया हुआ है। इस प्रोग्राम को स्टार्टिंग से टाइप करना नहीं है मुझे, लेकिन आपको रीडिंग कैसे करना है, इसको कैसे समझ के लेना है, वो मैं एक्सप्लेन करूँगा। तो सबसे पहले आपको जो स्टार्ट है, हमेशा कोई भी प्रोग्राम आने दो, HTML प्रोग्रामिंग तुम लोग को web designing कंपलसरी है, मतलब हर एक स्टूडेंट को ये web designing का एक तो प्रोग्राम दिया जाएगा, सेकेंड ऑप्शनल प्रोग्राम रहेगा सेकेंड वाला, तो उसे आप कोई भी चॉइस कर सकते हो, लेकिन मोस्टली 99% आपको HTML करना ही करना है। तो उसका जो भी टैग कोडिंग है, मतलब जिसने कभी टैग देखा भी नहीं, वो भी अगर बाहर करना है तो किस तरह उसे बाहर करना है वो समझ के ले लो। सबसे पहले बाहर करने के लिए आप इसे नंबरिंग करो। नंबर एक में आपको क्या करना है, ऐसे नंबर लिखना नहीं है किधर भी, मैंने अपने रेफरेंस के लिए रखा। फर्स्ट आपको बाहर करना है, हमेशा कोई भी प्रोग्राम स्टार्ट करना है HTML का, तो वहाँ पे टैग में डॉक्यूमेंट टाइप HTML। Second में आपको टाइप करना है टैग ओपन, मतलब मैं टाइप करके दिखाता हूँ, tag open HTML tag close. उसका थर्ड में आपका रहेगा, थर्ड में फिर कोई भी प्रोग्राम रहने दो, मैपिंग रहने दो, वीडियो रहने दो, ऑडियो रहने दो, या कोई भी वेबसाइट, अगर कोई भी वेबसाइट का HTML कोडिंग लिखना है तो आपको मेथड यही यूज़ करना है। फोर्थ में आपका टाइटल आ जाएगा। फोर में क्या आएगा, आपका टाइटल आएगा। टाइटल में यहाँ पे आप कुछ भी नाम डाल सकते हो, मतलब ऑडियो डाल सकते हो, वीडियो डाल सकते हो, जो आपको नाम अगर प्रोग्राम का लिखा है, क्वेश्चन में पूछा है, उसका हेडिंग आपको देना है। यहाँ पे तो मेरे ख्याल से क्या दिया था नाम उन्होंने, कुछ तो क्लाइंट करके नाम दिया था। तो वेबसाइट का नाम क्या था एस ओ पी सेवन में, यहाँ पे देखो, यहाँ पे लिखा हुआ है क्लाइंट साइड मैपिंग करके लिखा है। तो मैं इसे क्या करता हूँ, इस चीज़ को मैं यही टाइप करना है तो ये टाइप कर सकता हूँ। इसे क्या करना है, टाइप करना है तो मैं क्या कर सकता हूँ, यहाँ पे जाके टाइपिंग करना है तो मैं यहाँ पे वही नाम टाइप कर सकता हूँ। कोई ज़रूरत है तो आपको कंपलसरी करना ही करना है, क्योंकि उन्होंने क्या बोला है, क्लाइंट साइड मैपिंग लिखा हुआ है। तो यहाँ पे फोर तक ओके, वो यहाँ पे गया ना मैं सेंटर में, ठीक है। मैं टाइटल में नाम दिया, टाइटल में वही नाम दे दिया मैंने क्लाइंट वाला। ये फोर तक हो गया। फिफ्थ में आपको हेडिंग को क्लोज करना है। जो थर्ड में हेडिंग चालू किया था उसके अंदर टाइटल लिखना है और हेडिंग को बाहर करने के टाइम पाँच और ये छठवां मतलब छः प्रोसेस आपका सेम ही होगा हर एक प्रोग्राम में। यहाँ पे खाली नाम चेंज हो जाएगा, बाकी का प्रोसेस HTML में सेम रहेगा। अगर वहाँ पे अगर किसी को सीएसएस तो नहीं दिया हुआ है किसी ने, लेकिन अगर सीएसएस रहेगा तो अलग से कोडिंग आ जाएगा, लेकिन ये स्टार्टिंग के जो है छः तो सेम टू सेम रहेगा। मतलब document type H T M L, H T M L, head, title, title के को टाइटल यहाँ पे क्लोज किया, इसे भी नंबर देना है तो फोर्थ क्लोज करके नंबर दे सकते हो, लेकिन ये पूरा नाम सेम ही है। और उसके बाद हेड और बॉडी को स्टार्ट किया। बॉडी को स्टार्ट करने के बाद यहाँ पे लिखा है H one align to centre और यहाँ पे मैंने क्लाइंट साइड इमेज मैपिंग लिखा। मतलब अगर मैंने प्रोग्राम अगर आपको दिखाता हूँ मैं प्रोग्राम, जो प्रोग्राम हम लोग ने बनाया था उस प्रोग्राम को ओपन करके दिखाता हूँ, तो यहाँ पे प्रोग्राम में देखो मैंने क्या लिखा था वो पता चलेगा आपको। जैसे मैं प्रोग्राम ओपन करता हूँ तो यहाँ पे ऊपर क्या दिया हुआ है, तो मैंने अभी नाम चेंज नहीं किया, इमेज मैपिंग किया है। अगर सेव करूँगा तो वहाँ पे क्लाइंट मैप सेव हो जाएगा, तो चेंजेस बाद में करूँगा। ये सेंटर में आने के लिए उन्होंने ऐसे क्वेश्चन में लिखा नहीं सेंटर में आना चाहिए या नहीं आना चाहिए, तो आपको अगर अलाइन को रिमूव करना है तो आप रिमूव कर सकते हो, वो कॉर्नर में आके रुक जाएगा, तो भी मार्क्स कटेंगे नहीं, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं। एच वन क्लाइंट साइड और ये किया मैंने, यहाँ पे सेंटर डालने की ज़रूरत नहीं, मैंने इमेज को भी सेंटर में लिया था तो ये भी एज it is वैसा ही रखा। ये हो गया आपका सेवन, क्योंकि आपको हेडिंग देना है। हेडिंग मतलब ये हेडिंग, ये वाला हेडिंग, ये वाला, ये वाला हेडिंग। इसके लिए आपने क्या लिखा टैग, उसके लिए आपने टैग लिखा यहाँ पे एच वन और यहाँ पे। उसके बाद दिया उन्होंने image S R C source, image source बाहर कर लेना, इमेज सोर्स कंपलसरी आपको एट लाइन पे आया हुआ है, लाइंस वाइज जाओ, यहाँ पे इमेज सोर्स, जो इमेज आपके डेस्कटॉप में है, पहले तो कंफर्म करो डेस्कटॉप में है क्या नहीं है।
या कोई फोल्डर में रहेगा तो फोल्डर में, लेकिन आप डिसाइड करो यहाँ पे डेस्कटॉप में मेरे पास फाइल है ये नाम का, या तो नहीं रहेगा तो भी नाम डाला तो बाद में यहाँ पे इमेज लाना ही पड़ेगा, तो उस इमेज का नाम यहाँ पे आएगा। क्या लिखा हुआ है, light house one dot J P G. Extension देना बहुत ज़रूरी है, एक्सटेंशन से पता चलता है कि फाइल कौन से टाइप की है, तो ये इमेज टाइप के लिए जेपीजी लिखा हुआ है। अगर टेक्स्ट फाइल रहेगा तो टीएक्सटी रहता है, अगर डॉक्यूमेंट फाइल रहेगा तो डीओसी रहता है। वैसे इमेज का मतलब फोटो रहेगा। इमेज सोर्स मतलब इस इमेज के ऊपर हमें मैपिंग करना है, तो उस मैपिंग का नाम क्या रहेगा, यूज मैप। और मैंने डबल कॉमा में यहाँ पे डबल सिंगल नहीं देना है, मतलब इक्वल टू शिफ्ट दबा के डबल देना है। वहाँ पे फाइंड आउट करो, शिफ्ट दबा के डबल दिया जाता है। यहाँ पे कीबोर्ड भी अगर ओपन करने को मिलता तो नेक्स्ट टाइम मैं करूँगा। यहाँ पे मैंने हैश इमेज मैप और डबल कॉमा कंप्लीट और टैग को कंप्लीट, मतलब एट नंबर का टैग ये आना चाहिए आपका। फिर नाइन नंबर में आप मैपिंग को स्टार्ट करोगे तो क्या लिखा, मैप नेम इमेज मैप करके और टैग ये किया। उसके बाद का वर्क हमें करना है, मैपिंग कैसे करना है, तो ये टेन नंबर में आ गया, मतलब इतने लाइंस तो आपके क्लियर आना चाहिए मैपिंग के लिए। और आगे के लाइंस तो ये तो लाइंस सेम ऊपर के लाइंस ही नीचे आए हुए हैं। चलो ठीक है, इस टैग का नाम है document, H T M L, head, title, head, body, H one, H one close, image, image चालू किया हुआ है, इमेज को क्लोज नहीं किया हुआ है तो भी चलता आता है, लेकिन इमेज को भी क्लोज किया जाता है तो हो जाता था। इमेज यहाँ पे ही लिखा हुआ है। उसके बाद मैप, मैप को क्लोज किया हुआ है, बॉडी को भी यहाँ पे क्लोज किया हुआ है, यहाँ पे बॉडी को भी मैंने क्लोज किया के रखा हुआ है, और html को भी क्लोज, मतलब जो टैग ओपन होता है उसे कंपलसरी क्लोज करना पड़ता है। चलो टेन नंबर पे आ गए हम लोग। यहाँ पे मुझे क्या करना है, इमेज तो मिल गई मुझे, इमेज कौन सी है, लाइट हाउस करके डॉट जेपीजी, बराबर, लाइट हाउस वन करके लिखा हुआ मैंने। ये फाइल है अपना, कौन सा, ये वाला इमेज वाला। इस इमेज के ऊपर मुझे क्या करना है, मैपिंग करना है। मैपिंग करना मतलब क्या, मतलब इस तरह मैपिंग, जैसे कि मैंने बोला मैपिंग मतलब ऐसे मैपिंग करना है। फिर मैंने ये रेक्टेंगल वेक्टर क्यों डाल के रखा हुआ है, आपको एक्सप्लेन करने के लिए डाला हुआ है। देखते हैं हम लोग क्या करते हैं। ये टेन नंबर पे हमें एरिया फाइंड आउट करना है, कौन सा, तो शेप रेक्टेंगल, क्या रहेंगे, रेक्टेंगल, क्या रहेगा, रेक्टेंगल। अभी मैं वहाँ पे इमेज के जगह पे मैं यहाँ पे वन निकाल देता हूँ और इसे नंबर भी निकाल देता हूँ। टेन नंबर दिया था इसका, ये निकाल दिया मैंने, ये निकाल दिया, ये भी निकाल दिया, ये भी निकाल दिया, ये भी नहीं, ये खाली रेफरेंस के लिए दिया था मैंने नंबर्स। लिखने के टाइम या तो प्रोग्राम अभी भी आप अगर पेज के ऊपर लिख रहे हैं तो इसी तरह एक लाइन में सब कुछ गड़बड़ मत करो। इसको भी मैं शॉर्ट करने वाला हूँ, एरिया को भी कम करूँगा मैं अब भी, लेकिन मैंने इतना लिखा और इस फाइल को सेव एज बराबर ना। क्या नाम डालने के लिए बोला है, उन्होंने बोला हुआ नाम भी हम लोग डाल सकते हैं। यहाँ पे जो नाम लिखा है डॉट html लिखना है, इसके आगे क्या लिखना है, डॉट html. और मैंने इसे सेव कर लिया। इस फाइल को सेव करने के बाद मैंने यहाँ पे फाइल का नाम चेंज किया, पहला वन था, यहाँ पे अभी लाइट हाउस ही रख दिया। अभी देखते हैं यहाँ पे फाइल रन हो रहा है कि नहीं। यही फाइल यहाँ पे रन किया तो ये देखो, ये क्लाइंट आया इमेज जहाँ पे मैंने लिखा था, ये वाला। ओके, लाइट हाउस में अभी कोई भी इमेज ये नहीं था, लेकिन मैं यहाँ पे देखो, यहाँ पे मेरा लिंक बन रहा है, हैंड दिख रहा है, यहाँ पे हैंड नहीं दिख रहा है, यहाँ पे भी हैंड दिखाई दे रहा है। अभी ये कैसे किया जाता है, किस तरह यहाँ पे मैपिंग होता है। मैपिंग के लिए रेक्टेंगल बचा हुआ है। मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे ये जो लिंकिंग है वो सारा चीज़ निकाल देता हूँ, फिर बाद में मैपिंग करता हूँ। यहाँ पे मैंने ये सारा कोड निकाल देता हूँ। देखो एरिया, एरिया हम लोग को फाइंड आउट करना है, कौन सा एरिया बनाना है हमें, रेक्टेंगल एरिया। उसका कोड्स क्या रहेगा, कोड्स रहेगा, ये कोड्स है, मुझे नहीं मालूम ये कहाँ से आया, मैंने इसे डिलीट मार देता हूँ, मैं इसे ही ढूंढना है मुझे, इसे भी ढूंढ डिलीट मार देते हैं और इसे भी डिलीट मार देते हैं और अच्छी तरह से मैपिंग करते हैं। चलो अभी यहाँ पे ये तो मैं काम कर लेता हूँ, इसे मैं निकाल ही देता हूँ। पहले तो यहाँ पे आ जाते हैं, एक ही देख लो, दस बार नहीं, बाकी का सेम रिपीट करना है, कॉपी पेस्ट ही करना है। रेक्टेंगल के जगह पे सर्कल देना है, बाद में रेक्टेंगल के जगह पे यहाँ पे रे, रैक आर ई सी टी लिखा हुआ है, रेक्टेंगल का हाफ पोर्शन ही लिखा हुआ, उन्होंने चार कैरेक्टर लिखे हुए हैं। वहाँ पे ही आपको सर्कल या तो पॉलीगॉन लिखना है, मतलब बाकी का सेम रहेगा, खाली इधर के नंबर चेंज हो जाएंगे और बाकी का सेम। इतना ही प्रोग्राम ऐड करना है आपको। देखो कितने लाइन्स हुए, one line, two line, three line, four line, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, और ये तो ऐड करने जैसे भी नहीं है। और यहाँ पे इलेवन, ट्वेल्व, थर्टीन, फोर्टीन, इतने ही लाइन का आपका प्रोग्राम लिख के रखना है और ख़त्म करना है, बाकी कुछ नहीं करना है। यहाँ पे मैं इजी मेथड से वर्कआउट कर रहा हूँ, आपने बुक में लिखा हो मेथड भी बड़ा बड़ा रहेगा, उससे छोटा करके और ये कोऑर्डिनेट आता कहाँ से, तो एक काम कर लेता हूँ, मैंने एक इमेज, मैंने एक इमेज ये, ये वाला इमेज, ओके, इसको ही लेते, चलो मैं यहाँ पे बना लेता हूँ। मैंने यहाँ पे राइट क्लिक किया, इसे ओपन करके, आप मत करो एग्जाम के टाइम, मैंने दिखाने के लिए कर रहा हूँ। यहाँ पे कहाँ पे गया मैं, पेंट में गया, पेंट में जाके मैंने ये रेक्टेंगल लिया और इस रेक्टेंगल को यहाँ से यहाँ तक ड्रैग किया, इतना पोर्शन में मैपिंग करूँगा मैं। फिर मैंने सर्कल को मैंने यहाँ पे करते, चलो पहले सर्कल वो साइड था, मैं ये सर्कल ये साइड लिया। पॉलीगॉन के लिए पॉलीगॉन मतलब जिसके जितना कॉर्नर रहेगा पॉलीगॉन, एक काम करते ज़्यादा कॉर्नर नहीं लेते हम लोग, रेक्टेंगल लेते हैं, ये भी एक पॉलीगॉन का ही टाइप हो गया, मतलब जिसके कॉर्नर्स होते हैं उसे पॉल, ये भी पॉलीगॉन में टाइप हो गया, लेकिन रेक्टेंगल बोलते हैं इसे, ट्रायंगल बोलते हैं, लेकिन हम लोग इसे पॉलीगॉन करके कर लेते हैं। या तो हम लोग आ, अगर ये ले लेते हैं, पाइथन करके ले लेते या तो ऐसे ले लेते तो भी चल जाएगा। यहाँ पे और कौन सा चीज़ है, यहाँ पे ये है, ये है, ये है, ये भी चल जाता है, ये भी है, ये भी पॉलीगॉन का टाइप है। चलो छोड़ो, इसे हम लोग बना लेते हैं पहला। इसे ये जो नंबर थे, ये नंबर यहाँ पे लिखना है हमें, कहाँ पे लिखना है वो कंफर्म कर लेते हैं। इसे सबको बंद कर लेता हूँ। हाँ, अपने को यहाँ पे अपना कौन सा था, ये वाला नहीं था, इसे डोंट सेव कर लेते। और हाँ ये वाला, यहाँ पे हमें नंबर चाहिए, किसका, रेक्टेंगल। रेक्टेंगल को पेंट में ओपन किया हुआ है, आप एग्जाम में नहीं करोगे, मैं खाली एक्सप्लेन करने के लिए कर रहा हूँ। यहाँ पे रेक्टेंगल के ये साइड आया फर्स्ट कॉर्नर, बराबर ना। यहाँ पे रेक्टेंगल में कोडिंग में लिखना क्या है, यहाँ पे कोडिंग में लिखना है यहाँ पे एक्स वाई, क्या लिखना है, एक्स वाई, लेकिन नंबर में लिखा जाता है, मैं एक्स वाई बोल रहा हूँ मैं। फिर लिखा हुआ एक्स वन और वाई वन, नहीं समझा मुझे। तो मैंने बोला रेक्टेंगल के चार कॉर्नर होते हैं, एक्स होता है, वाई होता है, बराबर ना। फिर वापस यहाँ पे मैंने बोला एक्स वन होता है, एक्स वाई वन होता है। नहीं समझ में आ रहा है आप क्या बात कर रहे हो। चलो ठीक है, मैं एक्सप्लेन वापस कर रहा हूँ आपको। यहाँ पे मैं रेक्टेंगल में गया, यहाँ पे रेक्टेंगल में कितने कॉर्नर दिख रहे हैं, एक कॉर्नर एक्स हो गया, ये एक्स हो गया तो एक्स का यहाँ तक एक्स वन हो गया, ये वाई हो गया तो ये वाई वन हो गया, मतलब एक्स और वाई मतलब लेंथ और विड्थ करके हम लोग देते हैं, वैसे ही है, ऐसे एक्स ऐसे वाई, मतलब हम लोग करते हैं ना, यहाँ पे एक्स ऐसे जाता है, अपना वाई ऐसे जाता है, हाइट में वाई देता हूँ और यहाँ पे लेंथ में मैं ये करके रह देता हूँ। समझ में आ रहा है मैं क्या बोल रहा हूँ? तो यहाँ पे सबसे पहले कॉर्नर में गया, इस कॉर्नर के ऊपर जाने के पहले यहाँ पे ध्यान रखो, यहाँ पे ये नीचे नीचे के पोर्शन में यहाँ पे ये कॉर्नर में गया तो यहाँ पे दिया हुआ है ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और वन थर्टी लिखा हुआ है। कहा क्या लिखा है यहाँ पे, नीचे ध्यान देखना है, यहाँ पे, यहाँ पे ट्वेंटी वन ट्वेंटी टू दिया है या तो twenty one, twenty one comma one forty दिया हुआ है, वैल्यू कुछ भी रहने तो वन थर्टी भी पकड़ लो तो मैं। पहला जो दिया है ट्वेंटी वन मतलब एक्स, क्या हुआ एक्स, बराबर ना, समझ में अभी एक्स आया तो इसका वाई देखते हैं, वाई आया उसका क्या आया हुआ है 85 और 46, वाई मतलब सेकेंड वैल्यू 46, मतलब 21 और 21 मिला था यहाँ पे, और यहाँ पे मिला मुझे सेकेंड वाला 46। मैं इमीडिएटली यहाँ पे जाता हूँ, यहाँ पे डाल दिया मैंने 21 कॉमा 46, ये हो गया एक्स वाई। समझ में आ रहा है, एक्स वाई हो गया। वो कौन सा कॉर्नर में जाके मैंने किया, तो फर्स्ट दो कॉर्नर मैंने किया, यहाँ पे मैंने ये हुए, ये वाला, ये वाला, और ये टॉप वाला। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे आया, यहाँ पे आने के बाद 160 दिखा रहा है और कॉमा 144, मतलब इसका x1 मिला मुझे, लेंथ कहाँ तक है तो 160 का तक है। तो मैंने इमीडिएटली यहाँ पे लिखा कॉमा 160, फिर कॉमा, किसी को हार्ट जाएगा लेकिन सोचो मत, अगर समझ के लेते हो हमको। और y को नीचे की तरफ गया मैं, यहाँ पे नीचे की तरफ 98 कॉमा 240, मतलब 240 लिखना है हमें, क्या लिखना है 240। तो मैंने यहाँ पे 240 कर दिया, कितना दिया मैंने 240। इसे मैंने सेव कर लिया, इस फाइल को मैंने सेव कर लिया है। तो सेव एज में वापस वही नाम डालना है तो डाल सकते हैं। क्या नाम डाला था हम लोग ने, dot H T M L, image dot H T M L मैंने डाल दिया और सेव किया। खाली रेक्टेंगल की बात कर रहे हैं अपन, बाकी सब मैंने निकाल दिया है और मैंने मिनिमाइज कर दिया। ओ इमेज वैसे वैसे, चलो इमेज को मैंने सर्कल ये साइड है, यहाँ पे भी कुछ नहीं बना हुआ है, दोनों ही चीज़ बना है, रेक्टेंगल भी अच्छा निकल गया, रेक्टेंगल वापस बना लेता हूँ मैं। यहाँ पे ये सर्कल है, अपना प्रोग्राम रन करके देखते हैं पहला, फिर बाद में बात करते थे इसके ऊपर। मैंने यहाँ पे मैंने प्रोग्राम को रन करने के लिए ओपन विथ और यहाँ पे रेक्टेंगल के ऊपर क्लिक किया तो मेरा रेक्टेंगल यहाँ पे था, देखो बाकी किधर भी हैंड नहीं आ रहा है अभी, देखो देखो यहाँ पे हैंड नहीं दिखाई दे रहा है, कोई भी कॉर्नर में घुमा रहा हूँ मैं माउस, लेकिन रेक्टेंगल जहाँ पे था मेरा, देखो समझ में आ रहा है ना रेक्टेंगल कहाँ पे था। मैंने रेक्टेंगल का फाइल नहीं सेव किया, अगर वो फाइल लेना है तो वो फाइल लेके आता हूँ, उसको नाम देते हैं हम लोग, रे आ, आ, कौन सा नाम देंगे, लाइट हाउस 4 या 3 देते नाम, इमेज, इमेज बनाने का टाइम, तब मैं वापस दिखाऊंगा। लेकिन ये अभी मैं सर्कल यहाँ पे बनाया था, सर्कल को मैं मैपिंग करता हूँ। सर्कल के लिए वापस पेंट में आया मैं, अभी सर्कल जो पेंट में लाया मैंने ये वाला, हाँ सर्कल को पेंट में लाया मैंने, सर्कल को पेंट में लाया तो यहाँ पे अब ये सर्कल का मुझे क्या क्या देना है, यहाँ पे तो पता चला एक्स और वाई, तो यहाँ पे क्या होता है इसका लेंथ, विड्थ और यहाँ पे सर्कल का हम लोग रेडियस देंगे, मतलब कितना है उसके बाद उसका रेडियस कैसे निकालेंगे रेडियस। और ये सबसे पहले इसके सेंटर में आ जाओ, कहाँ पे, सेंटर में आ जाओ, सेंटर में आ गए, ये क्या दिया हुआ है एक्स और वाई, 196 comma 389 pixel, 196 comma 389, मतलब 389 की जगह पे एक काम करता हूँ ना मैं 90 कर देता हूँ और 96 की जगह पे 195 कर लेता हूँ, चलो ठीक है। तो मैंने लिख दिया यहाँ पे, हाँ, रेक्टेंगल बनाया, सेकंड वाला बनाया नहीं हम लोग ने, सेकंड वाला बनाया हम लोग ने सर्कल वाला, इसे हम लोग कट कर देते हैं, इसे निकाल। हाँ मैंने क्या कोऑर्डिनेट दिया यहाँ पे, सर्कल, क्या दिया मैंने सर्कल। यहाँ तक हुआ, मैं जा, आ, आ, ये नहीं बताया अभी तक मैंने क्या करना है मुझे आगे, मैं खाली मैपिंग दे रहा हूँ पहला। तो यहाँ पे मैंने लिखा सेम वर्डिंग है, एरिया शेप डबल कॉमा रेक्टेंगल कोऑर्डिनेट्स क्या रहेगा, ये नंबर्स मैंने रेक्टेंगल के दिए, वैसे मुझे सर्कल के लिए नंबर्स आए थे 195 कॉमा सेकंड वाला क्या आया था पता नहीं, वापस देखता हूँ मैं। सेकंड वाला था मेरा यहाँ पे मैंने दिया था थ्री थ्री नाइन्टी दिया था। क्या दिया था यहाँ पे, तो सर्कल में अभी 95, हाँ ठीक है, 190 बाय अच्छा 90 दिया था, 390, 195 बाय 300 में दे रहा हूँ, 390 दे रहा हूँ, मैंने 390 दिया। ओके, एक्स और वाई दिया। आपका इसका रेडियस कितना है वो देखना है मुझे, कितना रेडियस है। तो रेडियस फाइंड आउट करने के लिए मैं यहाँ पे वापस जा रहा हूँ, यहाँ से यहाँ तक, जैसे कि दो दो फाइल ओपन है। ये जो है स्टार्टिंग में कितना वैल्यू है यहाँ पे 137, देखो नीचे लिखा है 137, मैं 137 पकड़ के चल रहा हूँ, 137 या तो 140 पकड़ लेता हूँ, चलो 140 कैलकुलेशन में गड़बड़ ना हो जाए तो मैं यहाँ पे लिख भी देता हूँ वन, सॉरी मैंने यहाँ पे लिख दिया 140, कितना लिखा मैंने इसे 140, ओके 140 लिखा। और ये कॉर्नर में, ये साइड के कॉर्नर में, ये कॉर्नर में आया थ्री नाइन्टी लिख देता हूँ। कितना लिखा मैंने यहाँ पे 390, कितना लिखा मैंने 390। कैलकुलेशन तो करना पड़ेगा आपको, इसको माइनस करना है, माइनस में कितना होगा उसका। तो यहाँ पे अगर मैं माइनस करता हूँ तो ये 50, 50, 50 और 1, मतलब 150, 150 अगर करता हूँ तो 290 होता है, तो वन फोर्टीन वाले यहाँ पे 150 कर देता हूँ तो टोटल होता है 290। हम अगर 100 मिला देता हूँ तो यहाँ पे आएगा 390, मतलब मेरा टोटल हुआ यहाँ पे 250। कितना 250, 250 को डिवाइड बाय 2 करो, दो से डिवाइड कर तो अगर मैंने 250 हुआ, इसके अंदर 250 मिलाऊंगा तो 390 होगा। 250 को डिवाइड बाय 2 करता हूँ तो कितना होगा, या तो 240 कर लेता हूँ, तो चलो कैलकुलेशन में इजी रहे। यहाँ पे अगर मैंने ट्वेल्व वन ट्वेंटी आ जाएगा, कितना आएगा 120 आएगा, तो मेरा रेडियस 120 पकड़ के चला मैं, कितना पकड़ा मैंने यहाँ पे रेडियस 120 पकड़ा, 120 ज़्यादा होगा तो चलो ठीक है, मैंने 120 किया, 2 का डिवाइडेड मेरा कैलकुलेशन था, इसके लिए मेरे कैलकुलेशन के हिसाब से कर रहा हूँ। ये कोऑर्डिनेट हो गया। ओके, सर्कल और मैंने अभी मुझे क्या करना है, रे पॉलीगॉन को भी, पॉलीगॉन के लिए मैं ये सब माइनस कर लेता हूँ, वापस देखता हूँ। पॉलीगॉन के लिए मैं क्या कर रहा हूँ, इसे पॉलीगॉन मैंने बनाया हुआ है रेक्टेंगल, ये रेक्टेंगल बनाया, तो आपको ये कॉर्नर पकड़ना है फर्स्ट वाला। इस कॉर्नर कॉर्नर का कितना है यहाँ पे 500 by two forty five hundred by two forty मैंने लिखा है यहाँ पे नीचे। अभी एरिया वैसे ही लिखना है, देख सेम लिखना है, यही सेंटेंस को कॉपी करो, यही बाइड करो और नीचे लेके आओ। और यही सेंटेंस मैंने लिखा, यहाँ पे खाली ऊपर डाला था रेक्टेंगल, उसके बाद सर्कल, यहाँ पे पॉलीगॉन, कोऑर्डिनेट में यहाँ पे लिखना है ये फर्स्ट कॉर्नर का, यहाँ पे ये कॉर्नर क्या था 500 बाय 240, मैंने दिया 500 बाय 240 दे दिया, कॉमा। उसके बाद सेकेंड कॉर्नर, सेकेंड कॉर्नर के लिए मैं यहाँ पे आ गया, ये कॉर्नर मुझे कॉर्नर जहाँ पे मिल रहा है तो इस कॉर्नर का नंबर है सिक्स ट्वेंटी बाई थ्री फोर्टी, मतलब पूरा इक्वल ही दे रहा हूँ मैं ध्यान में रखने के लिए। मैंने यहाँ पे आ, कितना दिया था, उन्होंने बोला कि यहाँ पे कॉर्नर पे था six forty, six, six twenty by three forty, six twenty, six twenty by three forty ये दिया, कॉमा दिया वापस, और उसके बाद लास्ट कॉर्नर, ये कॉर्नर, ये कॉर्नर कितना है इसका, ये कॉर्नर है 500 बाय थ्री फोर्टी, वापस वही है 500, अच्छा वो पहले वाला लिया था, लास्ट वाला कॉर्नर मतलब कौन सा कॉर्नर लेना था हमें, ये नीचे वाला कॉर्नर था अपना, हाँ वही है 500 बाय, मैंने दिया वही नंबर 500 बाय 340, सेम सेम नंबर जा रहा है, चलो ठीक है। और इसे मैंने इस फाइल को अभी क्या कर रहा हूँ मैं, इसे मैंने सेव कर लिया, क्या क्या मैंने सेव कर लिया। और उसके बाद अगर मैं प्रोग्राम देख रहा हूँ तो मेरा तीनों मैपिंग हुआ है। मैपिंग के पहले मैपिंग, मैपिंग का और एक चीज़ बताना बाकी है, उसे मैं बनाने के लिए सब क्लोज, हाँ सॉरी मेरा फाइल भी ओरिजिनल गया, फाइल ओपन, मैंने ओपन में यहाँ पे क्लिक किया, आईटी बुक गया, यहाँ पे फर्स्ट में लिंक हो रहा है, देखो यहाँ पे भी लिंकिंग चालू है, यहाँ पे भी लिंक, मतलब इसके ऊपर क्लिक करने के बाद क्या आना चाहिए, तो कोडिंग में यहाँ तक मैं पहुँचा था। देखो मैं नीचे वाला कोडिंग तो बाद में बात करेंगे, पहले तो इसको ही कोडिंग को पहले ये कर लेते हैं। व्यू को मैं थोड़ा सा जूम आउट करता हूँ, हाँ ये जो है इसे मैं एंटर दे के लाइन ले लेता हूँ, मतलब इसका ही कंटिन्यू लाइन है ये, मतलब इसका ही कंटिन्यू लाइन है ये, ये पूरा लाइन एक है। ये मैंने कोऑर्डिनेट दे दिया, यहाँ पे दिया हुआ है रेफरेंस, क्या दिया हुआ है रेफरेंस, रेफरेंस क्या रहेगा एच आर ई एफ, क्या रहेगा H R E F, reference is equal to, मैंने दिया double comma H T M L, H T P W W Google dot com मतलब यहाँ पे मैंने क्या दे रहा हूँ, ये रेफरेंस बोलते हैं, हैंकर मतलब रेफरेंस मतलब क्लिक करने का क्या ओपन होना चाहिए। रेफरेंस के लिए यहाँ पे मैंने क्या लिया, H R F reference is equal to H double T P hash W W Google dot com. मतलब ये पूरा, ये देखो एरिया, शेप, रेक्टेंगल, कोऑर्डिनेट्स, यहाँ पे ये कोऑर्डिनेट्स कैसे निकाला वो बताया हुआ मैंने, यहाँ पे रेफरेंस दिया, वैसे ही हर एक को रेफरेंस दिया। एक को मैंने यूट्यूब डॉट कॉम दिया हुआ है, एक को मैंने यहाँ पे फेसबुक डॉट कॉम दिया हुआ है। इसको डबल कॉमा देखो, ये डबल कॉमा ध्यान में रखना है, ये डबल कॉमा और ये डबल कॉमा, मतलब अपना नंबर देखा जाएगा तो ये एक प्रोग्राम हो गया, ये एक हो गया, एक ही कॉपी करके खाली ये नाम चेंज करना आपको, एक बाहर हो गया तो दूसरा ये बाहर ये करना है। ये नंबर आप वैसे के वैसे बाहर करके रख दो और जैसे प्रोग्राम वैसे लिख दो, आपको नंबर ढूंढने के लिए पेन में जाने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे मैपिंग, और मैंने इस फाइल को सेव करके रन करके दिखाया था, लेकिन मैंने पेन में जो फाइल बनाई थी आपके सामने ये फाइल, इसे मैं सेव करता हूँ, फाइल सेव एज, यहाँ पे मैंने लाइट हाउस टू दिया, two dot J P G save किया, और जो ओरिजिनल प्रोग्राम है यहाँ पे जाके मैंने खाली टू का नाम दे दिया और इस फाइल को सेव किया। और जब मैंने यहाँ पे मैंने इस फाइल को रन करना चाहता हूँ तो मैंने ओपन में यहाँ पे रन करके देखा तो ये रेक्टेंगल आया, देखो रेक्टेंगल के अंदर घूम रहा है, बाहर गया निकल गया। देखो मेरा मैपिंग परफेक्ट हुआ है, जो मैंने नंबर्स डाले हुए थे मेरे नंबर्स में कोई गलती नहीं थी। यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी बाहर गया निकल गया, समझ में आ रहा है। जैसे सर्कल में, सर्कल के कॉर्नर में, हाँ सर्कल का रेडियस ज़्यादा हो गया था, सर्कल का रेडियस मेरे ख्याल से मेरा कैलकुलेशन गलत हुआ था, तो उस सर्कल का रेडियस को मैं थोड़ा कम कर लेता हूँ। जो देखो यहाँ पे मैं वापस दिखा रहा हूँ, सर्कल के रेडियस में यहाँ तक जा रहा है वो, तो वहाँ पे कैलकुलेशन गलत हुआ रहेगा मेरा, तो गलत हुआ रहेगा तो यहाँ पे जो सर्कल का रेडियस था उसे 120 के जगह पे मैं 60 कर देता हूँ और फाइल को सेव कर देता हूँ। और अब भी देखा जाएगा तो इस मैपिंग में मेरा जो फाइल है उसमें सर्कल यहाँ से बाहर नहीं जा रहा है अभी, समझ में आ रहा है। तो ये है HTML प्रोग्राम में, प्रोग्राम के एंडिंग में वापस देखते हैं हम लोग, आपको बाहर करना है तो वन ये प्रोग्राम फोटोशॉप इसमें पेंट में जाके कुछ नहीं करना है आपको, ध्यान में रखना। प्रोग्राम का एंडिंग में एंड बता रहा हूँ मैं, लाइंस कितने बाहर करना है और करना क्या आपको वो याद रखना। एंडिंग तक देखो जरा क्या बोल रहा हूँ वो लास्ट में सुनो। मैं यहाँ पे सिक्स में गया, यहाँ पे सेवन, यहाँ पे मैंने एट नंबर, ये जो एट नंबर है इसे एक को ही बाहर करना है, एक को ही बाहर करना है इसे। और यहाँ पे नाइन नंबर है उसे बोल रहा हूँ मैं एक को बाहर करने के बाद ये पूरा एरिया शेप रेक्टेंगल कोऑर्डिनेट्स ये डाला और रेफरेंस दिया मैंने H double T P Yahoo. वहाँ पे अपना जो प्रोग्राम था वहाँ पे तो दुनिया भर का सब कुछ लिखा हुआ है, उसके पीछे मत भागो। यहाँ पे H double T P W W Google dot com बाहर करने के लिए इजी गिरेगा। टेन में, टेन में यहाँ पे आपको टाइप करना है सेम कॉपी पेस्ट करके नीचे, मतलब बाहर करने वाला सेम नीचे लिखेगा, खाली यहाँ पे सर्कल डालेगा। और इलेवन में सेम लिखेगा, नाइन टेन इलेवन तीनों सेम है, खाली ये चार नंबर से ये तीन नंबर डालना है और इसे डालना है एक दो तीन चार पाँच छः। अगर छः के जगह पे और कॉर्नर होंगे तो उतने कॉर्नर डालेंगे, बस तीन ही कॉर्नर, मतलब छः कॉर्नर नंबर्स डाल देना उधर। और उसे आप reference H R F reference बुलाता है, लिंकिंग रेफरेंस है H double T P W W Facebook dot com. और उसके बाद मैप जो ओपन किया था एट नंबर का उसे बंद किया ट्वेल्व नंबर में, और यहाँ पे थर्टीन नंबर में, और ये फोर्टीन, मतलब आपको कुछ भी करके फोर्टीन लाइंस बाहर करना है। अगर फोर्टीन लाइंस बाहर करते हो तो आपका ये सेम प्रोग्राम रन करो, आपका प्रोग्राम गलत नहीं होगा। आपको ये खाली वो मैंने जितना भी किया ना पेंट में जाके ये करो वो करो, वो झंझटी में गिरो ही मत। पहले ही बोल रहा हूँ आपको, रेक्टेंगल ये जो टॉपिक था ये मैपिंग होता कैसे, इसके लिए मैंने डिटेल में एक्सप्लेन किया हुआ है। आपको खाली ये 14 लाइंस बाहर करो, बाकी का सोचो मत इसका कोड क्या, किसी को भी सेंटर मत दो। मैंने लाइंस देखो, document type, H T M L, head, title नाम हेड किया, बॉडी किया, एच वन का हाथ तक लिया हेडिंग करके। मैंने इमेज सोर्स में जाके मैंने इमेज का नाम दिया। अभी मैं खाली light house dot A J P G कर देता हूँ। ये कंपलसरी है मैपिंग के लिए, ये कंपलसरी है मैपिंग के लिए। मैप नेम और ये, ये दोनों सेम होना चाहिए, कोई भी इसमें स्पेसिंग नहीं होना चाहिए। ये इसमें ये इमेज मैपिंग और ये भी होना चाहिए, दोनों भी सेम। एरिया एक बार ये कॉपी कर ये कर लिया आपने, बाहर करके लिखा, तो वैसे ही सेम दूसरा भी बाहर करके यहाँ पे गूगल डाला था, यहाँ पे भी गूगल डालो, यहाँ पे भी गूगल डालो, कोई फ़र्क नहीं गिरता है। लेकिन अगर यूट्यूब या तो फेसबुक डालना है तो डालो, लेकिन ये कंपलसरी चेंज करना है, रेक्टेंगल, सर्कल, पॉलीगॉन।
और एच आर एफ का मतलब है हाइपर टेक्स्ट, मतलब वो जो है यहाँ से वहाँ नेविगेशन के लिए, ये मैंने बोल रहा हूँ नेविगेशन मतलब यहाँ से वहाँ होने के लिए। ये एक लाइन है पूरा, एक लाइन है पूरा, मतलब यहाँ पे इम्पोर्टेंस लाइंस अगर आप देखोगे तो यहाँ पे कलर तो नहीं है, चलो ठीक है। यहाँ पे मैंने बोला कि ये यहाँ तक इमेज का नाम, इमेज सोर्स, फिर यहाँ पे शेप्स और मैपिंग बंद और ये बंद। अगर समझ में आया तो ओके। इसके बाद का जो प्रोग्राम है अगर सुनोगे तो वो भी मैं यहाँ से सेंड करूँगा, लेकिन कंफर्म अगर समझ में आ रहा है तो मैं आगे के प्रोग्राम तो ऐसे भी सेंड करूँगा। आपको कुछ भी करके यूट्यूब में चेक करना है और देखना कंपलसरी है। मैं उसके लिए कुछ बोल भी नहीं सकता हूँ क्योंकि करना ही है आपको। और मैंने यहाँ पे वीडियो स्टॉप किया।